दोस्तों, Nick Cordero एक महान अभिनेता थे जो कुछ दिनों से कोविड-19 सोखने से हॉस्पिटल में शरीक हुए। इन्होंने इस वायरस के खिलाफ बहुत लड़ाई की, पर उनके पत्नी Amanda Kloots के मुताबिक वे वायरस के कारण मारे गए। उनका उम्र सिर्फ 41 साल का ही है और ये भी कहा कि 95 दिनों से इस वायरस से लड़ रहे थे, पर अंत में उनकी शरीर साथ ना देने के कारण उनकी मृत्यु हो गई। ये एक बड़ा लॉस है हॉलीवुड इंडस्ट्री के लिए। अब इनके अर्ली लाइफ के बारे में जानेंगे कि वे कौन थे। इनका जन्म 17 सितंबर 1968 में कनाडा के हैमिल्टन में हुआ था। Nick Cordero को बचपन से ही एक्टिंग में बहुत इंटरेस्ट था। इसी के चलते इन्होंने अपनी फिल्मी जिंदगी में पहली बार टेलीविजन के एक सीरियल क्वीर एज फोल्क से शुरू की थी। वो 2005 में शुरू हुआ था। उसके बाद वो कई टेलीविजन सीरियल्स में काम भी किए और अच्छी पॉपुलैरिटी भी बनी थी उनकी। उसी के साथ-साथ उनके अच्छी परफॉर्मेंस को देख के उनको फिल्म में भी मौका मिला था। तो 2007 में अपार्टमेंट सेट 254 मूवी में अपना डेब्यू फिल्म भी किया था। उसके बाद 5 और मूवीज में भी उन्होंने काम किया है। डॉन जुआन 2011 में रिलीज हुआ था, ये उनका दूसरा फिल्म था। A stand up guy 2016, going in style 2017, inside game और मॉब टाउन 2019 में रिलीज हुई थी। इनका करियर अच्छा चल रहा था, इनको अच्छे-अच्छे अवार्ड्स भी मिल रहे थे। अच्छी एक्टिंग के कारण इनको और भी कई ऑफर्स भी मिल चुके थे। साथ ही इन्होंने अपने डांस पार्टनर फ्रेंड क्लूट से शादी की 2017 में और दोनों साथ में मिलकर लॉस एंजलिस में अपना खुद का डांस ट्रेनिंग स्कूल भी खोले थे। पर कुदरत का तो कुछ और ही मकसद था, अचानक से उनकी जिंदगी आधे में ही खत्म हो गई। रिपोर्ट्स के मुताबिक अप्रैल 18, 2020 को उन्हें कोविड-19 पॉजिटिव रिजल्ट आया और मई 1, 2020 तक उस बीमारी के कारण उनका लंग्स पूरी तरह से डैमेज हो गए थे। उनको कई दिनों से वेंटिलेटर में लगाया गया था, पर अंत में जुलाई 5, 2020 माने पूरे 95 दिनों से लड़ने के बाद उनका मृत्यु हो गई। अमेरिका में इनके बहुत सारे फैंस थे और सब लोग सदमे में चले गए। ये हॉलीवुड इंडस्ट्री के लिए एक बहुत बड़ा झटका है। हम आशा करते हैं कि इनकी आत्मा को शांति मिले। अगले वीडियो के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।